नमस्कार दोस्तों, हम बहुत दिनों से वीडियो इस पे नहीं लेकर आ रहा हूँ, लेकिन फिर से आपको एक बार कंटिन्यू इस पे वीडियो आने वाले हैं। तो हम इस वीडियो में देखेंगे कोई भी जैसे कैरेक्टर है उसको हम इलस्ट्रेटर में क्रिएट कर रहे हैं और उस इलस्ट्रेटर के फाइल को हम जो है Animate CC में कैसे लेकर आते हैं, इस वीडियो में आपको मैं डिटेल से बताने वाला हूं। तो चलिए देखते हैं। तो हम पहले देखेंगे इलस्ट्रेटर में फ़ाइल को। तो हमारे पास जो है ये एक इलस्ट्रेटर का फ़ाइल है और इसको हम क्या करेंगे, जो Animate CC में इंपोर्ट करके उसको हम देखेंगे। तो इसके लिए हम जो है यहाँ पे इलस्ट्रेटर में कुछ सेटिंग करना पड़ता है, जिसको कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इसको सेटिंग कर चुका हूँ। और अगर दोस्तों आप जो है इलस्ट्रेटर का पूरा कोर्स सीखना चाहते हैं तो मैंने अभी जस्ट जो है यूडमी पे एक अपलोड किया हूँ इलस्ट्रेटर का कोर्स, जिसको कि कोर्स है जिसमें कि यहाँ से जितने भी टूल्स हैं आप देख रहे हैं, एक एक टूल्स के बारे में बिल्कुल डिटेल से वीडियो बनाया गया है और जहाँ पे कि आपको एज ए एग्जांपल के तौर पे भी दिखाया गया कि किस Tool का किस टाइप से वर्क किया जाता है। उसके बाद अगर बात करते हैं तो यहाँ पे जो मेनू बार है, हर मेनू बार का अलग-अलग वीडियो बना के हमने दिखाया हूँ कि कैसे हम इसमें वर्क करते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रॉपर्टी और जो कुछ इम्पोर्टेंट होते हैं इलस्ट्रेटर के लिए उसके बारे में भी डिटेल से बना हुआ वीडियो अगर मैं यूडमी पे आपको दिखाता हूँ तो आप देख सकते हैं ये जो है इलस्ट्रेटर का Full Course है। आप देख सकते हैं इसका कॉस्ट जो है 3499 है, लेकिन आपका Coupon Code है जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जिसको अप्लाई करते ही ये जो है 399 रुपये का आपको कोर्स पड़ेगा। और ये सिर्फ वन वीक के लिए है, जो स्टार्टिंग वीक है। तो इस पे आप अगर देखते हैं कोर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे छः सेक्शन में डिवाइड किया गया है, जिसमें कि पहला है इंट्रोडक्शन, जो कि हम ओवरव्यू इसके जो Interface बताया हूँ। उसके बाद अगर आप देखते हैं तो टूल्स के बारे में मैंने एक एक Tool का एक एक वीडियो बनाया हूँ और सभी को एग्जाम्पल के तौर पर दिखाया हूँ किस Tool का क्या काम होता है। उसके बाद हम अगर बात करते हैं यहाँ पे देखिए एक जो है इम्पोर्टेंट जो होते हैं जो इलस्ट्रेटर के बारे में, उस पर एक वीडियो है। उसके बाद हम मेनू बार की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं एक एक मेनू बार का एक एक जो है वीडियो बना हुआ है, इसको भी आप डिटेल से देख सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कुछ इम्पोर्टेंट जो होते हैं जो कि इलस्ट्रेटर में जो एक्स्ट्रा होता है वो भी मैं आपको दिखाया हूँ यहाँ पे। और लास्ट में मैंने जो है कुछ कैरेक्टर भी लेके बताया हूँ कि जिसको हम कैसे बनाते हैं और कैसे हम जो है कोई भी Animate CC के लिए, आप देख सकते हैं Animate CC के लिए कैसे हम कोई भी कैरेक्टर को बनाते हैं, ये भी यहाँ पे मैंने दिखाया हूँ।
और उसके बाद मैं एक और कोर्स दिखा रहा हूँ जो कि आप अगर Animate CC का कोर्स करना चाहते हैं तो उसका भी मैं यहाँ पे एक ट्यूटोरियल बना हुआ है जिसका कॉस्ट जो है सत्रह सौ निन्यानवे है। इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वहाँ पे Coupon Code भी आपको मिल जाएगा जो कि आपको तीन सौ निन्यानवे रुपये में पड़ेगा। इसमें भी देखिए ये मैंने दो मंथ पहले डाला था, इसमें एक सौ सत्तासी स्टूडेंट ने लिया है। तो ये सभी, और इसमें अगर डिस्क्रिप्शन में देखें तो चार सेक्शन में डिवाइड किया गया है जो कि चालीस लेक्चर इसमें दिया हुआ, इंट्रोडक्शन है, कैरेक्टर कैसे बनाते हैं और उसको मैं कैसे प्रिपेयर करता हूँ, हर टाइप से यहाँ पे बना हुआ वीडियो। और उसके बाद जो है Animation के लिए भी यहाँ पे हर टाइप के Animation भी करके दिखाया गया है। और इसमें जो है कुछ जो है लास्ट में जो है हम कैसे कोई भी कहानी को क्रिएट करते हैं वो भी यहाँ पे आपको डिटेल से मिल जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं कार्टून एनिमेटर फोर का, जो सीखना चाहते हैं उसके लिए भी यहाँ पे एक कोर्स आपको मिल जाता है जिसमें कि आप जो है कार्टून एनिमेटर फोर का डिटेल कोर्स इसमें दिया हुआ है। यहाँ पे अगर मैं इसमें बात करता हूँ तो आप देख सकते हैं इंट्रोडक्शन है, उसके बाद जो है कैसे कैरेक्टर बनाते हैं, उसको Animation कैसे करते हैं और कैसे हम जो है सीन्स को क्रिएट करते हैं, वो सभी यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पे एक और जो है जो Animate CC का है, इसका जो विजुअल इफेक्ट जैसे बनाते हैं, जैसे कोई जो वाटर का इफेक्ट हो गया, चाहे वो जो है बारिश कैसे कराते हैं, चाहे जो आप वाटरफॉल का Animation, जैसे कोई कैरेक्टर को चोट लगता है वो जैसे गिर जाता है जैसे चक्कर खा के, उस टाइप का Animation जो है इसमें मिल जाएगा। जैसे फायर का Animation आप देख सकते हैं। उसके बाद जो है ये जो इंट्रोडक्शन है वाटर Animation आप देख सकते हैं, जैसे रेन वाटर लाइटिंग होता है, रेन हीट होता है, रिवर का, सी Animation, वाटरफॉल, ये सभी जो है मैंने चार कोर्स यूडमी पे लगाया हूँ। ये सभी का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और सभी का Coupon Code भी वहाँ पे दिया हुआ है। अभी जो फर्स्ट वीक के लिए है सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपया में पड़ेगा ये कोई भी कोर्स अगर लेते हैं तो। तो चलिए अब मैं टॉपिक पे वापस आता हूँ। तो आज का टॉपिक है कि ये हमारा कैरेक्टर यहाँ पे बना हुआ है, इस कैरेक्टर को हम Animate CC में ले जाएंगे और वहाँ पे मैं इसको जो है सेटिंग करेंगे और इसको मैं Animation करेंगे। तो हम क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे मैं Animate CC में इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद यहाँ पे दो तरीके से कोई भी कैरेक्टर को हम ले जा सकते हैं Animate CC में। पहला होता है कि इसको डायरेक्ट यहाँ से कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद मैं ये आता हूँ Animate CC में और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और ओके प्रेस करते हैं। तो ये हमारा कैरेक्टर जो है यहाँ पे आ गया। और दूसरा होता है कि हम यहाँ पे जो है कोई भी कैरेक्टर को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इसको डिलीट करता हूँ और हमारे कैरेक्टर में जाते हैं।
और यहाँ पे जाते हैं, कंट्रोल एस प्रेस करते हैं, तो ये हमारे पास कैरेक्टर है। इसको डायरेक्ट इस टाइप से ड्रैग करिए माउस से और Animate CC में ले जाके इस टाइप से छोड़ देते हैं और इंपोर्ट करते हैं, तो भी हमारा कैरेक्टर जो है यहाँ पे आ गया। इस दोनों में डिफरेंट क्या हुआ कि हमारे जो इलस्ट्रेटर में जो भी इस स्क्रीन पे था, आप देखिए इस स्क्रीन पे हमारा जो है लोगो भी था, तो ये लोगो भी इंपोर्ट हो गया Animate CC में, देख सकते हैं। तो जो भी सीन्स पे होगा वो सारा इंपोर्ट यहाँ हो जाता है और ये जो है सिंगल लेयर पे आता है। और इस टाइप से जो है हम कर सकते हैं, या तो आप यहाँ से फाइल में जाते हैं और यहाँ पे जो है इंपोर्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे इंपोर्ट में मैं करूँगा स्टेज पे लाइब्रेरी और ओपन एक्सटर्नल लाइब्रेरी। तो ये सभी जो जैसे इंपोर्ट स्टेज तो जो कहीं और बना है उसको ले सकते हैं। लाइब्रेरी में अगर यहाँ पे लाइब्रेरी में फाइल है तो उसको कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, ओपन करता हूँ, ओके प्रेस करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये भी हमारा जो कैरेक्टर आ गया। तो इस टाइप से दोस्तों कोई भी जो कैरेक्टर होते हैं जब इलस्ट्रेटर में आप बनाते हैं तो उसको आप तीन टाइप से यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं Animate CC में। अब यहाँ पे आने के बाद मैं जो है कुछ को कुछ सेटिंग करता हूँ। तो इसको क्या करना पड़ता है, सभी को हम जो है अलग-अलग जो है सभी को सिंबल में कन्वर्ट करेंगे। तो मैंने ऑलरेडी जो है कोर्स बना चुका हूँ, अगर आपको डिटेल से चाहिए तो आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको जो है जल्दी जल्दी सभी को अलग-अलग सिंबल में कन्वर्ट करता हूँ। सिंबल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ से सेलेक्ट करते हैं इस टाइप से हर पार्ट को और F8 करके सिंबल में कन्वर्ट कर देते हैं। इस टाइप से हमने जो है बैक को सभी को सिंबल में कन्वर्ट कर लिया। अब मैं इसको सेटिंग करता हूँ। सेटिंग क्या करते हैं, जैसे ये जो है पीछे चला गया तो इसको हम क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट करके अप की प्रेस करेंगे। यहाँ से देखिए अप हो जाता है और इस दोनों पैर को नीचे करेंगे, इस टाइप से सेलेक्ट किए और कीबोर्ड से बैक करेंगे। तो इस टाइप से हमारा जो है ये कैरेक्टर सही हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं फ्रंट व्यू की। फ्रंट व्यू में क्या करेंगे, ये जो है हेड का पार्ट हम ऊपर रखेंगे और ये सभी जो है इस टाइप से बना हुआ है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, नीचे से इसको शुरू करते हैं या ऊपर से मैं इसको करता हूँ, पहले F8 करके सिंबल में कन्वर्ट करूँगा। इसको मैं कंट्रोल शिफ्ट बैक कर देता हूँ। इस दोनों को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे इसको भी लेते हैं।
इस टाइप से इसको, इसको, इस तीनों को एफ एट करके सिंबल में। अब यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो गला है पीछे चला गया, तो मैं गला को इसके अंदर से लूँगा, यहाँ से कट करता हूँ और इसके अंदर जाते हैं। यहाँ पे मैं कंट्रोल शिफ्ट वी प्रेस कर दूंगा, इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। इसके ऊपर हमको रखना चाहिए था, तो मैं यहाँ से कंट्रोल जेड करता हूँ के वापस जाते हैं। तो यहाँ पे पेस्ट करूँगा, एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं कुछ इस टाइप से रखूँगा, यहाँ पर इस टाइप से रख दिया। चलिए अब ठीक है, अब मैं इसको फिर से सिंबल में कन्वर्ट करता हूँ सभी को। इस टाइप से मैंने जो है सभी को सिंबल में कन्वर्ट कर दिए। अब मैं क्या करता हूँ, इसको सेटिंग कर लेता हूँ। जो ये बॉडी है ये नीचे जाना चाहिए, तो कंट्रोल शिफ्ट बैक करेंगे और ये हाथ जो है हमारा नीचे जाना चाहिए। इस तीनों को सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट बैक, और ये सभी पैर जो है पीछे जाना चाहिए, सभी को सेलेक्ट किए, कंट्रोल शिफ्ट बैक, इस टाइप से हो गया है। और इसको दोनों को सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट बैक, और इस दोनों पैर को सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट बैक, और ये जो है ये इसके पीछे होना चाहिए, तो कंट्रोल शिफ्ट बैक कर देते हैं। और ऐसे भी इसको जो है हम इस जो कपड़े है इसके सेट में रखेंगे, इसको यहाँ से कट करते हैं, कंट्रोल एक्स, इसके जाते हैं और यहाँ पे न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे, और इसको मैं रखूँगा इसके यहाँ पर, और इसको मैं नीचे कर देता हूँ इस टाइप से, इसको मैं यहाँ पे करता हूँ और इसमें भी मैं आउटलाइन लगा देता हूँ। इसके अंदर जाते हैं, यहाँ पे मैं आउटलाइन लगाऊंगा इस टाइप से, और अब हमारा जो है सही हो गया है। अब देखिए इसके जो बाल हैं ये ऊपर आ रहे हैं और ये नीचे जा रहा है, तो इस बाल को मैं सेलेक्ट करूंगा, कंट्रोल शिफ्ट बैक कर दूंगा। आप देख सकते हैं हमारा जो कैरेक्टर है कुछ इस टाइप से सेट हो गया यहाँ पे दोनों कैरेक्टर। अब इसमें क्या है कि और भी कुछ सेटिंग करने की ज़रूरत है। जैसे मान लीजिए ये जो है राउंड यहाँ पे आ रहा है, ये राउंड यहाँ पे आ रहा है, ये राउंड यहाँ पे आ रहा है, इसको हमको यहाँ से हटाना है। तो मैं क्या करूँगा, इसके अंदर जाते हैं, इसके अंदर जाने के बाद मैं यहाँ से राउंड को डिलीट कर देता हूँ। जैसे यहाँ से इरेजर Tool लेंगे और इरेजर Tool से मैं इसको यहाँ से इस टाइप से डिलीट कर देता हूँ।
अभी देखिए इसका जो है फील डिलीट हो गया, तो हमें जो है लाइन डिलीट करना था तो कंट्रोल जेड करते हैं और यहाँ पे इरेजर Tool को लेते हैं। इरेजर Tool लेने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाते हैं टूल्स में और यहाँ पे देखिए दोनों को सेलेक्टेड पार्ट को हटा रहा है, तो मैं इसको लाइन इरेज लाइन पे सेलेक्ट करूँगा, फिर मैं इसको इरेज करता हूँ। आप देख सकते हैं सिर्फ लाइन इरेज होगा। इसके अंदर जाते हैं, इस टाइप से डिलीट कर दिया। इसी टाइप से इसके हाथ भी हम करेंगे। अब मैं इसके अंदर भी करूँगा सेम चीज़, इस हाथ में जाते हैं और इसको मैं यहाँ से डिलीट कर दिया और इसके भी हाथ में जाएंगे यहाँ पर, इस टाइप से डिलीट हो गया। तो इस टाइप से हमने जो है इस कैरेक्टर को जो है Animation के लिए तैयार कर लिया है। अब मैं क्या करूँगा, इसको मैं दोनों को अलग-अलग सिंबल में कन्वर्ट करूँगा। सभी को सेलेक्ट करते हैं और F8 करके सिंबल में कन्वर्ट किए, सभी को सेलेक्ट करके इसको इस टाइप से और सिंबल में कन्वर्ट किए। अब मैं जो है इसको दोनों को अलग-अलग हो गया है और इसको राइट बटन क्लिक करते हैं और डिस्ट्रीब्यूट लेयर कर देंगे। ये दोनों जो है हमारा कैरेक्टर जो आप देख सकते हैं अलग-अलग लेयर पे आ गया है। तो मैं इसको यहाँ से कर देता हूँ फ्रंट और ये बैक। ये हमारा जो है यहाँ पे जो है तैयार हो गया कैरेक्टर। तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इसको जो है कैसे Animation करते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू।